प्रवी एजुकेशन की इस प्लेट फाम पर ये दिया आप नहीं हो तो कि पर चैनल को लाइक से और सब्स्ट्राइब शिरूर करें नमस्कार दोस्तों रिजिश्केशनेगेट वी में अब फिर से आप सब लोगों का स्वागत है और आज की लेक्चर में हम लोग वालिट्चिक बैंक के बारे में अधिन करेंगे इसके पूर्व में आप लोगों ने देखा था कि हम लोगों ने जो बैंकिंग बेवस्था का प्रारंब्ब बैंकिंग की तरीके से स्थापना हुए र किया कारे है और पिछले लेक्चर में साख्ष्ण कि नियंतर पर की व्यक्त किया पूर्व हम लोग वाड़िजिक बैंकों के बारे में जो आज लेक्चर में अध्यन करेंगे बाड़िजिक बैंकों के जो एक सामान्य बेऊस्था को जानेने का प्रियास करेंगे और इसके साथ साथ जो है वाड़िजिक बैंकों के क्या कारे होते हैं और उनकी कुछ समस्याय हैं इन त बाड़ेजिक बाइंकों के ही स्रेडी में आती है इस बैंक के रूप में जैसे SBI है PNB है बैंक का बड़ोदा है रहबाद बैंक जो भी बैंक है वो इसी प्रकार के जो बैंकों की स्रेडी में आते हैं तो कुल मिला करके जो है हम लोग जो अपने आसपास के बैंक देखते है जहां पर हम अपने पैसे जमा करते हैं रिंड लेते हैं वो सब बाड़ेजिक बैंक के रूप में आते हैं और बाड़ेजिक बैंकों को अगर परिभासित किया जाए तो यह खा जा सकता है कैसे वित्तिय संस्थान जो जनता से जो है मांग जमा प्राप्त करते हैं और विभिन करना होता है तो ऐसे रहेंकों को जो बारेचिक बैंक के रूप में जाना जाता है तो हम लोग मुल्ड रूप में तीन प्रकार्व थे जो है एक सामान परिचे के रूप में जो है इसमें क्या चीजें है और उसको देखेंगे और दूसरा जो है इसमें कार्य है वाड़जिक बैंकों के क्या कार्य है इसको देखेंगे और अगला इनके सामने जो है क्या चुनोतियां है क्योंकि बर्तमान समय में जो है वाड़जिक बैंकों के समक्ष चुनोतियां भी है ये नपीए की चुनोतिय है और कई परकार की इस लेक्टर बनता है जिसके बारे में बहीतर समझ होना आप रोगों के लिए आवस्चक है तो बारे जिक बहेंक को दो भागों में जो है अनसूचित वारे जिक बैंक और गैर अनसूचित में विभाजित किया गया है माले कि ऐसे बैंक जो आरबियाई की दूसरी अनसूची में संबलित हैं उन्हें जो है अनसूचित जो है वारजिक बैंकों के रूप में संबलित किया जाता है और वह बैंक जो इसमें संबलित नहीं है वोई गयर अनसूचित वारजिक बैंक के रूप में आते हैं अब यहां पर यह बात और प्रिश्ण मन में उत्पन होता है कि अगर इस तरीके की बात है कि वारचित वारचिक बैंक और गहेर नुशित वारचिक बैंक है तो इसमें क्या अंतर हो सकता है बेसिकली कुछ ऐसे जो है गाइड़ाइंस हैं जो अनसुचित बाड़ेजी बैंकों को मानेना होता है अब इसमें जैसे कि CRR और SLR जो कि हमने पिछले लेक्चर में बहुत ही डीटेल में इस पे चर्चा किया था कि कैस रेजर प्रेशियो और स्टेचरी लिकेडिटी रेशि कि अनसुचित बारेजी बैंकों को नहीं रखना होता है लेकिन इसके साथ साथ जो है कुछ ऐसे जो है लाव होते हैं कुछ ऐसी जो है सुमय लाइफ होती है जो अनुच्राइज्पों को प्राप्थ होते हैं अब इसके अंतरगत जो है जैसे check के clearance की सुभिधा यानि की चेकों के समाधान जो है कि उसको भुक्तान किस बैंक को कब कहा कैसे किया जाना है तो उसके जो है बाड़ेजिक बैंक और गयर बाड़ेजिक बैंक के बीच में जो है इनका जो है अनसूचित बाड़ेजिक बैंक और गयर अनसूचित बाड़ेजिक बैंक के रूप में इनका बर्गिकरन किया जाता है वाड़ेजिक बैंक को इसके साथ साथ में जो है सार्वजिनिक बैंक औ और ये जार्वजिनिक और निजी बाइंक ये जो है अंसूची भाड़े जिबाऑंक और गएर पिनभर्लứng से प्रिफक होते हैं दोनों एक नहीं है क्योंकि इसका आधार वो होता है nosa भागेदारी यक् hoop प्रतिसत और से जो और निजी बैंक ये दोलों जो है अनसुची बारजी बैंक और गए इनसुची बारजी बैंकों से जो है वह प्रृथक दौह होते हैं अब इसके साथ में हम लोग यह देखेंगे जो है भारतिय बैंग और बिदेशी बैंक का भी एक वेवस्था हें होती है जो भारति, बैंक और बिदेशी बैंक भी होती है जो यहां के लोगों के द्वारा जो है यहां के RBI के निर्देशन में बैंकिंग अधनियम 1949 के माध्यम से अस्थापित किये जाते हैं वह भारती बैंकिंग की सिर्णी में आते हैं और इसी तरीके से कुछ ऐसे बैंक हैं जो विदेशों में विदेशों की साखाओं की रूप में स्थापित होते हैं या विदेशी बैंक ही यहां पर स्थापित कर दिये जाते हैं जिनका की जो है जो मूल रूप में जो है कहीं दूसरे देश के जो है लोग होते हैं और यहां करके जो है तक केवल अपनी खोल सकते थे यानि कि जो वीदेशी बैंक के बारे में ये प्राउधान था कि इस तरीके के समय समय पर जो है नियम भी बनते रहें तो कुल मिला करके अनुसूचित बाड़ेजिक बैंक साज्मिक बैंक निजी बैंक भारतिय बैंक और विदेशी बैंक इन सभी के बीच में कुछ अंतर हैं जिसे जो है सायल आप लोगों के अस्तर पर यह असपश्च अधिया जाता है और भारत में कोई खुल रहा है तो उसकी जो है नियुमतम पूजी जो है बाइब बनाई गई थी यह मंट में शरूब समय समय पर परिवर्तन होता रहता है लेकिन निस्चित रूप में एक एक जो निवंतम जो पूजी थी वह पांच लाक रूपे जो है इसकी बनाई गई थी इसकि कम धनराज पर कोई बैंक खोलना नहीं जा सकता है कम से कम अगर देखा जाए तो वाड़त जिक जो बैंक है वह बहुत पहले से काम कर रहे थे 1970 इस भी में जो है 19 जुलाई 1970 इस भी में जो है 14 बैंकों का जो है राश्टियकंड किया गया और 15 अप्रैल प्याक घ्राजण ओंक रश्टैकंड कि भारत में तयों दूसरी बार जो है उच्छे बैंकों का जो है राश्टियकंड किया गया और इस तरहीं बढ़ते रहे साल्मिक छेटर की अलावा निजी छेटर की विवी महातिपूर्ण क्या में है और अलावा जो है एक्सिस बैंक आता है और HDFC यह CDFC यह महातिपूर्ण बैंक है तरह समय समय पर बाद में कई city bank को अलग अलग कई bank जो इस्थापित हुए लेकिन मुख्य रूप में यही अपनी भूमिगादा करते हैं और यही देखने में जो आते हैं तो साज्मिक बैंकों के साथ साथ जो है निजी बैंक भी जो है यही बारेचिक किसम के ही बैंक है यानि कोई बैंक जो है साज्मिक बैंक होने के साथ साथ भी बारेचिक बैंक हो सकता है निजी बैंक हो सकता है तो दोनों के बरगेकरन का एक अलग आधार है कि जो है बारेचिक बैंक जो है के रूप में यह था ने क्लिठे में पहली कि अस्थाबित किया गए था उनीस सो तिरानवे इसनी चाफनाय स्थापना इसन वी में यह दो हजार साफ के रूप में मानित सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसका फूल फार्म है और आइसी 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 का पूरा नाम है वह इंडस्ट्री ट्रेडिट एंड इंबेस्ट्मेंट कार्पोरेशन आफ इंडिया इसका पूरा नाम यह है और यह जो है इसलिए आपने परकार की चीज्जों को अध्यन किया इसमें जो हैुसके परइभांसों को देखा उसके परकार को देखा कुछ कोलिप सार्च भी कॉनेजी परकार के भैंको उसके समिल कीया अभी हम लोग इसके कारे को देते हैं बाद जित लिएकों का तीन महत्त पूरकारी है एक तो मां जमा, दूसरा रिंड देना, तीसरा साक का सिर제ं करना.. वाडइत जी के द्वार्दा किया जाता है है। तीन सबस्ती व्हांत्पूर्ण काम है मैं कहीं पर यही होता है य WOW में बचत को शुभीकार करना, दूसरा रिंड देना और फा शाक क साbacks को लेया जो भी इंकम की से विथ्चिरफ में होती है उसकी फोग के पात जो भी बचता है वह सुख़बात सो था हृह यह उस पर एक निश्चित खाते खोले जाते हैं चानु खाते खोले जाते हैं शीमा होई होती है चानी आगर लेकिन उस पर कोई ब्याजदर नहीं मिलता है तो एक तरीके से कुछ सुविधाय होती है तो दूसरी तरी सकी कुछ मुछ नुकसान भी होता इसके अलावा जो है सावधी बचट को भी जमा के रूप में सुविकार करता है लेकिन इस पे ज्यादा ब्याज़ दर्फ राथ होता है लेकिन एक निश्चे समझ जैसे अगर साथ बर्स के लिए कोई भी जो है धन उसने एक लाख रूपे जमा कर दिया तो यह जो है साथ बर्स के पहले नहीं निकाला जाएगा और इसके जो हैं इंट्रेश्ट ज्यादा जो है जिसको कहा जाता है तो एक निश्ची समय के बाद ही निकाला सकता है इसके अलामा जो है बैंकिन बेवस्तार को ग्रामी नस्तर पर समाज की कमजोर बर्ग के लोगों तक पहुंचाने के लिए नो फ्रिल एकाउंट का भी कांसेट आया हुआ था नो फ्रिल एकाउंट कीसे कहते हैं यानि बैंको के द्वारा दी गई एक आईसी सुवीदा जिसमें जनता के द्वारा जो है जीरो यह बहुत ही कम मिनीमुम जो है यानि उनुतन धनास के साथ खाते खोले जासकते हैं उसे नो फ्रिल एकाउंट कहा जाता है यानि कि इसमें बहुत जादें जो है अमाउंट को मेंटेन करनी के आउसकता नहीं होती है यह लगवग जो जीरो अमाउंट पर जो है बैंकों में खोले जाते हैं इसके अंतरगत जो कुछ योजनाय चलाई आती हैं सामानते जो सालूखहाता सावधी जमयां खाता आवर्ति खाता और लो फ्रिल अकंट इतयादफिक खुलते आवर्ति खाता इनिक विक्रिम भी दुपाइजटिसको निस्चित अग्ला रिड़ देने की बेवस्ता तीन प्रकार से रिड़ दी जाती है यहाँ पर एक अल्पकाल के लिए कालमरी मार्केट दूसरा जो साख के रूप में नगत जो है दूसरा ही जो रिन है वही सबसे ज्यादा दिया जाता है यानि कि परतिभूतियों पर रिड़ जिसको कह जाता है कि साहर जmos रूस परतिभूति के बदल्या को रूसमें धु भून के स्वामी को करदान के जाता है और छे महाइने तक उसको स्रकार शेज़ासिश मेंग श्रकार भरगा करती है तो इस रूप में जहांपर अल्पकालीं कि पंद्रा से लेकर के कुछ दिनों तक के लिए रिन देती है अल्पकाली जो देती है सामाद्य बाढ़ेचिक बैंक अल्पकाली देती है दूसरा जो है साथ होता है जिसको पर्तिभूतियों पर जाता है और अगला जो अधिविकर्ष होता है अधिविकर्ष के रूप में जो जो जाना जाता है तो इस तरीके से यहां पर जो है रिंड की सुविदा देती है यानिकी बैंक जो है आपने नागरिकों के बिकास के लिए उनकी विभिन प्रकार के जो है कारियों को संचारित करने लिए छोटे उद्दोग धंधे के लिए कर दो तो कैरें दूसरा इसका जो सबसे महत्तु काम था जी और प्रदान करने का जो काम होता था तितीं रूप होता है अगला है साख सिर्जन करना की साख कैसे सिर्जित होती है बाहिंकों के द्वारा जो अपने प्रारंदी जमा के आधार पर ही अत्रिक्त माग जमा को सिर्चित करते हुए साख का सिर्जन किया जाता है जैसे कोई विभ्यक्ति जो है एक हजार रूपे एक बार में निकालेगा, तो एक हजार रूपे बचा करें, एक हजार रूपे सेश रखते हुए, वो 9,000 रूपे करें दे सकता है, और ये पुना मान करके चलता है, कि ये इसका भी 10% ही, अगला बेक्ती जो है, एक बार में निकालेगा, तो इसका 10% हो गया 900 रूपए अब इतना रूपए जो है वो बचा करके सेस जो है 81,800 रूपए वो पुना जो है वो अत्रिक्त देता के रूप में अत्रिक्त देध्धनाशी के रूप में जो है वो रिड़ दे सकता है तो इस तरीके से यह अत्रिक्त माग जो है सिर्चित हो रही है और यह अत्र वार्णजिक बैंकों का यह सबसे महत्मूर्ण यही तीन कारी होते हैं कॉन कॉन से एक तो बहुत जब नहीं करता है दूसरा रेंट देता और साहख का सिर्जन करता है कि इसके कालिके बाद इसकी कुछ चुनोतियां है चुनोतियां यह है कि सबसे महत्कूर चीज यह है कि यह पीए का जो है बढ़ना दूसरा जो है सी आरार का जो है उच्छ दर होना और निर्देशित रिण की विवस्था और परतियस परधात्मक्षंता का भाव परतियस का धात्मक्षंता का अभाव यह जो है कि समस्यां यह का मतलब होता नान पॉल्पार्मिंग असेट्स नान परिफार्मिंग值 यानि कहने का ताथ पर यह इस बादन परशंपतियां यानि कि ऐसा जो है परशंपति जो बैंकों के द्वारा रिंड के रूप में दिये जाते हैं लेकिन ऐसे रिडों के वापस भुपतान की जो है संभावना नहीं होती है तो ऐसे अमाउंट को जो है NPA खा जाता है यानि कहने का थाथ पर यह कि अगर बैंक जो है एक लाग रुपे का लोन देता है और वो लोन जो है मूल धन और व्याज के साथ उसे प्राप्त नहीं होता है तो ऐसे लोन देने से बैंकों को क्या लाब होगा और यहीं अमाउंट जो है वो नान परफार्मिंग एसेट्स के रूप में जाना जाता जो कि बर्थमान समय में बैंकों के सामने बहुत बड़ी समस्या के रूप में जो है उभर करके सामने आई है और यहीं बैंकों के दिवाली हमोने का भी जो है कई बार कारण होता है कई बार जो है बैंक जादा से जादा लोन देते हैं और पुना उस वह आजाती है आपके एंपी के रूप में तो इंपी की जो परिवासा इस रूप में है capital reserve ratio यानि के नगध आरक्षी अंपाथ कैस result ratio, is return ratio नगध आरक्षी अंपाथ, जब भाइन को अपनी सावध हमागत तो आएसे इस्तिति में वो अपना बिजनस कैसे कर पाएंगे रिड कैसे दे पाएंगे अत्रिक साखस्तेजन कर पाएंगे तो इन कारणों से भी जो यह चीज़ आती है और इसके जो जादा उच्छस्तर पर रखने का भी कारण यह होता है कि बैंकिंग बेवस्था का मजबूत रूप में नहों बैंकिंग बेवस्था यानि कि देश की कॉनमी यह तो है आर्थी बेवस्था में लोगों का विश्वास ना पाएदा हो पाना इन कारणों से भी जो है आर्बी आई के दौर ऐसे रूल रिगूरेशन बनाने पड़ते हैं है जो विकास की दौर में पीछे हैं कई यहां पर आप जरूरेंड के रूप में दीजिए तो चुकि कि वहां पर लाव कम होता इसलिए यह यहां पे बैंकों को भी प्राप्त नहीं हो पाताई या बहुत देर में प्राप्त होता है तो इस कारण से भी जो है यहे एक महत्त भूनए लोती है लोगों में आर्थिक सिछा का रशी में क्यों में आर्थिक। घड़ जाती हैं जिससे बैंकों की परफॉर्मिन भीकुछ बनाए गए है जिसमें जो है समीतियां और आयोब बनाए गए हैं तो 1991 इस भी में और 1998 इस भी में नर्सिंग हम समीति का जो लगटन किया था इस समयति ने जो बैंकों की समस्त बेवस्ता उसके कारेपरणाली उसकी समस्याओं का अध्यन किया और अध्यनों परांत उसने जो एक कुछ लगशन रिकमेंडेशन दिया उन्हें लिकमेंडेशन में चार महत्त्मूर्ग मेंडेशन थी यह टो बैंकों की बीलेव पर उसने जोर दिया परतीयस परधात्मक्ष मता परबल दिया स्वाएतता परबल दिया और कि सी ए आर केप्टल एडिक्वेट रेशियो पर उन्हों ने जो है बहुत ज्यादा जोड़ दिया नहीं कि जिसको हिंदी में आप बोलते हैं पूजी परयाप्ता अनुपाद पूजी परयाप्ता अनुपाद अब इस पर जादा जो है बल दिया जादा कैपिटल अडिक्वेट रेशियो कई बार अब बैंकिंग की छेतर में या बिविट प्रकार के अपसी जैसे संस्था हैं उसके लिए बनाई गयी यह वेवस्था कि कैपिटल एडिक्वेट रेशियो 15 से कम नहीं होना चाहिए इसलि पर यह समीति थी कुछ संस्तागत अस्तों पर प्रियास किये गए हैं कि संस्तागत अस्तों पर प्रियास में हो है उनीस्तो फासाथ हिस्वी में जो है उनीसto Achse इस भी किल गैसे कर दिये जाने वाले रिण और उसके जोखिम से कम करने मिर्ए लाइंकों का मजद करते हैं और अगली बेवस्ताती सामाजिक नियंत्रण अब सामाजिक नियंत्रण बैंकों को सामाजिक छेत्रों में काम करने के लिए प्रेवित करता है इसका ताथ पर समाज का बैंक पर नियंत्रण नहीं बलकि सामाजिक उद्देश्यों को पूरा करने के लिए बैंकों की भूमिका अगर बखुत बड़े अस्तर्व का कोई लौन दिया जाना है कोई कार्पूरेट सेक्तर को किसी छेट्रों को तो ये एक बैएंकों के बजाए जो है वो जो है अलग अलग बैएंकों के द्वारा दिया जाएएगे जिससे एक बैएंके बैएंकों पूर्वेवस्था रहा कि गुणवक्ता और निस्पादन के लिए जो एक मानक की बात की गई है और इसके अंतर कर जो है दो तरीके के गुणवक्ता यह निस्पादन मानक को निधायत करने के लिए सी ए एम कि यह जो है अंतराष्टी एस तर पर लागू किया गया है और यह जो है वह भारती एस तर यह मानक बनाए गये हैं अब बैंकों को जो है इसी आधहार पर काम करना होगा कैमेल्स और सीस यह यानि कि जो है कैप्टल अडिक्वेट रेसियो असेट क्वालिटी हो गया यह और सिस्टम मैनेजमेंट हो गया इन चीजों पर बल देना होगा इनके आधहार पर ही जो है किसी भी बैंक को मानता दी जाएगी यहां पर पहला दोनों जो है इसी के समान है यानि कि कैप्टल एडिक्वेस्ट रेसियो एसेट क्वालिटी मैनेजमेंट यहां पर बात की साथी अस्तर पर क्रमसा बैंकों की गुडवत्ता यों निस्पादन छंता के लिए जो मानक बनाए गये हैं वह मानक कैवेंस और सीएस के रूप में जाने जाते हैं बेसिकली इसको भी ध्यान में रखना आवस्यक है तो इसके माध्यम से आप अपने उत्तर को जो उनके बारे में हम लोगों ने दिन किया उमीद करता हूँ इससे एक आपको जो तथ्यात्मक यूम अधानात्मक समझ भिक्सित हुई होगी और आने वाले समय में आप परिच्छा में इसम्रित होते हैं इससे पूछी जाने वालों को हल करने में आपको मदद मिलेगा तो आ